Couple of things का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Couple of things ka matlab होता है कुछ चीज़ें या दो चार चीज़ें, यानी कि जैसे कपल ऑफ डेज का मतलब होता है कुछ दिन, कपल ऑफ मंथ्स का मतलब होता है कुछ महीने, उसी तरीके से Couple of things ka matlab होता है कुछ चीज़ें या दो चार चीज़ें, यानी कि जैसे हिंदी में हम कहें दो चार चीज़ें तो उसके लिए हम English में कह देते हैं Couple of things. यानी कि Couple of things is a phrase used to refer a small number of unspecified items, ideas और matters, यानी कि कुछ अनस्पेसिफाइड ideas, नंबर्स और matters को, यानी कि दो या दो के लगभग कोई चीज़ हो तो उसके लिए हम Couple of things कहते हैं। It indicates that there are a few things you want to mention और डिस्कस, यानी कि कुछ ही चीज़ें हैं या दो चार चीज़ें हैं जिनको आप या तो मेंशन करना चाहते हैं या उनके बारे में डिस्कस करना चाहते हैं। जैसे कि इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस से कुछ और अच्छे से समझ लेते हैं। Before we get started let me go over a couple of things you need to keep in mind, यानी कि इससे पहले कि हम शुरुआत करें कि दो चार चीज़ें हैं या कुछ चीज़ें हैं जो आप, अ, दिमाग में रखिए, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। या I just wanted to mention a couple of things that I noticed while reviewing your report, यानी कि मैंने जो दो चार चीज़ें या कुछ चीज़ें जो नोटिस की हैं आपकी रिपोर्ट देखते हुए, वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, मेंशन करना चाहता हूँ। इसके अलावा भी कुछ और एग्जाम्पल हैं जिन्हें आप अपनी स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। तो Couple of things ka matlab हुआ कि कुछ चीज़ें या दो चार चीज़ें या दो चार बातें।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।